दोस्ते इस वीडियो में हम आपको संस्कृत सुभासित से कुछ महत्पूर्ण सुत्र एबंप स्लोक बताएंगे और उनकी अर्थ भी समझाएंगे तो चलिए जानते हैं उन चुनिदा स्लोकों के बारे में जो अपने आप में है अध्भत और अधित्विया पहला स्लोक अन्न दानम परमदानम विद्या दानम अधा परम अन्ने न क्छणि का त्रिप्ति ही यावज जीवम जविद्यया अर्थात अन्न का दान परमदान है और विद्या का दान भी परमदान है परंतो दान में अन्न प्राप्त करने से कुछ खणों के लिए ही त्रिप्ति प्राप्त होती है जबकि दान में विद्या प्राप्त करने से जीवन परियंद अर्थात आजीवन त्रिप्ति प्राप्त ह अर्थात साप भी क्रूर होता है और दुस्ट भी क्रूर होता है किन्तु दुस्ट साप से भी अधिक क्रूर होता है क्योंकि साप के विश्का तो मंत्र से भी समन हो सकता है किन्तु दुस्ट के विश्का समन किसी प्रकार से नहीं हो सकता चले जानते हैं और एक सुत्रा अर्थात जहां पर मूर्ख की पुजा नहीं होती अर्थात उनकी सलाह नहीं मानी जाती धायने को भलिवाती संचित करके रखा जाता है और पती पत्नी के मजध कलह नहीं होता वहां लक्षमी का निवास स्वयम होता है ये तो हुआ तीसरा स्लोग चोथा सुत्र अर्थात सो लोगों में एक सुर पेदा होता है हजार लोगों में एक पंडित पेदा होता है दस हजार लोगों में एक वक्ता पेदा होता है और दाता कोई भिरलाही पेदा होता है पाच्वा तथा अंतिम सुत्र अर्थात जिस प्रकार फलों से लदी हुई ब्रिक्ष की डाली जुग जाती है उसी प्रकार गुणी जन सदेव बिनम्र होते हैं परन्तु मुर्ख लोग उस सुखी लक्टी के समान होते हैं जो कभी भी नहीं जुगता तो दोस्तों ये थे जीवन से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण तथा सूफ हलदायक स्लो के बमसुत्र आप लाइक और सेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना दाब होलें